नमस्ते गुड आफ्टरनून एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे। और मैं लेकर आई हूँ आपके सामने कढ़ी चावल और रोटी, पकोड़े वाली कढ़ी होगी। और आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। और मैं जो डालने वाली हूँ वो मैं आपके सामने शेयर कर रही है। कड़ी पत्ते, लाल सूखी मिर्च, पिसा हुआ कुटा हुआ लहसुन, प्याज और तीन या चार पाँच हरी मिर्च और बेसन घुला हुआ दही के साथ और मसाले का बॉक्स। ये कढ़ाई है, इसको मैंने गैस पे चढ़ा दिया है। कढ़ाई मेरी गर्म हो चुकी है, जिसमें मैंने बिल्कुल ज़रा सा आधा चम्मच, छोटी चम्मच के करीब मैंने ऑयल उसमें डाला है। और ये प्याज मैंने इसमें डाल दिया क्योंकि कम तेल था तो जल्दी ही मेरा ऑयल गर्म हो गया था, जिसको प्याज को मैं चल रही हूँ। और दो हरी मिर्चों को मैंने बीच में से चीर कर डाल दिया है, यानी कि दो फाँक करके मैंने उसको डाल दिया है। और मेरी प्याज थोड़ी सी ठीक हो गई थी तो मैंने उसमें लहसुन को भी डाल दिया, क्योंकि लहसुन पहले डाल देती हूँ तो लहसुन जल जाता है और प्याज पक नहीं पाती। तो मैं इसको चला देती हूँ और मैं डाल रही हूँ इसमें सूखा धनिया एक चम्मच, लाल मिर्च डेढ़ चम्मच के करीब और एक चम्मच हल्दी पाउडर। इन तीनों चीज़ों को डालकर मैं मिक्स कर दूँगी और फिर मैं डालूँगी इसमें हींग। ये मैंने हींग डाल दी थी उसमें और मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा पानी, क्योंकि मेरा मसाला जल रहा था तो मैंने पहले उसमें पानी डाला, फिर मैंने हींग डाली, वरना मेरा मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर सारा जल जाता। और मैंने उसमें थोड़ा ज़्यादा पानी डालकर उसको पका लिया है मसाले को। अब मैंने उसमें बेसन को घोल के डाल दिया, जो कि मैंने पहले से ही घोल के रखा हुआ था दही के साथ। और मैंने अच्छी क्वांटिटी में पानी डाला है, यानी कि इतना पानी डाला है कि बिल्कुल पतली कर दिया है, क्योंकि पकते पकते वो गाढ़ी हो जाएगी। और मैंने गैस को तेज़ कर दिया है। जब तक इसमें उबाल ना आ जाए तब तक मैं गैस को तेज़ रखूँगी। जब तक इसमें उबाल आता है मैं एक प्याज और लहसुन को छील कर और बारीक बारीक काट कर रख देती हूँ पकौड़ों के लिए। प्याज मेरी कट गई है, मैंने कटोरी में पानी लेने के लिए गई हूँ। पानी में मैं इसको थोड़ी देर भिगो के रख दूँगी, क्योंकि जब प्याज काटते हैं तो आँखों में बहुत ज़ोर से लगती है। और मैं लहसुन छील रही हूँ जल्दी जल्दी, क्योंकि मैं पकौड़ों में लहसुन इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि बच्चे भी खाएंगे। काफ़ी दिनों बाद मैं पकौड़े बना रही हूँ, तो इसलिए तो खाने के लिए भी थोड़े से पकौड़े बनाऊँगी और कढ़ी में डालने के लिए भी। और गैस पर मेरी कढ़ी पकने लग रही है और दूसरी गैस पे मैंने दूध रखा हुआ है, वो भैंस का कल का दूध रखा हुआ था मेरा बचा हुआ, और तो इसलिए मैंने उसको गर्म कर दिया ताकि रात को मैं उसकी दही जमा सकूँ।
मैं दही को, सॉरी, मैं कढ़ी को बार बार चम्मच से हिला रही हूँ और देखिए मेरी कढ़ी में थोड़ा सा उफान भी आने लगा है। जब ये थोड़ी ऊपर को उठ के अपने आप नीचे बैठ जाएगी और इसमें यानी कि उबाल आने के बाद जिसे बोलते हैं खदकना, जब ये खदकने लग जाएगी तब मैं गैस को मीडियम फ्लेम पे कर दूँगी, यानी कि बीच के आँच पे कर दूँगी, एकदम से कम भी नहीं करूँगी। और ये है मेरा पकौड़ियों का सामान जिसमें मैंने बेसन ले लिया है और लहसुन मैंने कूट लिया है और प्याज अभी मैंने कट नहीं की है क्योंकि बार बार मैं कढ़ी को भी देख रही हूँ। कढ़ी मेरी उबलने लग गई है, इसे थोड़ी देर में तेज़ फ्लेम पे थोड़ा उबलने दूँगी। अब मैंने फ्लेम को बिल्कुल डिम कर दिया है, बिल्कुल सिम कर दिया है। और अब मैं, मेरा बेसन था वो एक पैकेट में थोड़ा था तो वो पकौड़ों के लिए कम था, तो मैंने दूसरा पैकेट खोल के पकौड़ों के लिए बेसन ले लिया है। और और ये है लहसुन जिसको मैं इसमें मिक्स कर रही हूँ क्योंकि लहसुन मैं हर चीज़ में डालती हूँ, ये अच्छा भी रहता है। और ये है प्याज जिसको मैं पानी में से निकाल कर काट लूँगी क्योंकि पकोड़े प्याज के ही मैं डालती हूँ कढ़ी में, क्योंकि हम खा भी लेते हैं इसमें से कुछ पकोड़े और कुछ थोड़े पकोड़े हम कढ़ी में डाल भी देते हैं। और मैंने अपनी कढ़ी की गैस को बिल्कुल सिम आँच पे किया हुआ है, आप देख ही लीजिए मेरे गैस के बटन को। मेरी प्याज कट चुकी है और मैं कढ़ी भी देख रही हूँ साथ के साथ, क्योंकि जितनी देर में मैं पकोड़े बनाऊँगी उतना ही टाइम मेरे कढ़ी भी में भी लगेगा। और ये मैंने मिर्च पाउडर डाला है थोड़ा ज़्यादा, हल, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, ये थोड़ी सी हींग, और मैं इनको जल्दी से मिक्स कर लूँगी। ये मैं डाल रही हूँ इसमें दो या तीन हरी मिर्च, क्योंकि ये पकोड़े मैं हरी मिर्च के पकोड़े जो होते हैं एक आध हस्बैंड खा लेंगे और बाकी के मैं कढ़ी में डाल दूँगी क्योंकि टेस्टी लगती है। और ये है दही जो कि मैंने थोड़ी सी बचा ली थी। पकौड़ों में दही डालने से पकौड़े बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और स्पंजी भी बनते हैं। आप बनाकर देखिएगा कि दही यानी कि पकोड़े के पेस्ट में दही डालने से बनाने से कैसे लगते हैं। आप यकीन नहीं मानेंगे, बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी बनते हैं। और मैंने दूसरी गैस को ऑन करके कढ़ी को उस पर चेंज कर दिया है क्योंकि मुझे बड़ी वाली गैस पे अब पकोड़े बनाने हैं, क्योंकि मेरा मिक्सर तो तैयार हो गया है पकौड़ों का। और जब तक फ्राई पैन और ऑयल गर्म होगा तब तक मैं इसको पेस्ट को भी तैयार कर लूँगी पानी डाल के। इतने मेरा फ्राई पैन गर्म होता है, इतने मैं थोड़ा सा पानी, जो मेरा लहसुन का, सॉरी ये मेरा बेसन थोड़ा सा बिखर गया, पीछे से बच्ची ने आवाज़ लगाई, मैंने उसको देखा तो उसने हाथ मारा था एकदम से, तो मैं उसकी तरफ देखा तो चम्मच आगे को उछल गई। तो पहले मैं इसको साफ़ करूँगी और क्योंकि थोड़ा सा भी गंदा हो जाता है तो अच्छा नहीं लगता और वैसे भी मैं क्लिक यानी कि वीडियो बना रही हूँ तो रसोई गंदी दिखे तो अच्छा नहीं लगता। तो मैंने उसको साफ़ कर दिया है और इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी। नमक मैं, नमक वगैरह, मसाले वगैरह मैं सब डाल चुकी हूँ। अभी फ्राई पैन गर्म नहीं हुआ है क्योंकि मैंने उसको धो के रखा था। कई कई दिनों में मैं फ्राई पैन को यूज करती हूँ तो इसीलिए तो मुझे धो के ही लेना पड़ता है। और ये मैंने नई बोतल की सील खोली थी। कल ही हम, मैंने बताया था हम सैटरडे को मार्केट गए थे तो बहुत सारा किचन का और फ्रूट्स वगैरह, वेजिटेबल्स वगैरह लेके आए थे तो हम थोड़ा सा वैसे भी सामान लेके आए थे किचन के लिए। और ऑयल मैंने उसमें डाल दिया है। और देखिए मैं ऑयल की जो गैस है उसको तेज़ करना भूल गई हूँ तो मैंने उसको तेज़ किया है। और उधर मैं कढ़ी को भी देख रही हूँ, क्योंकि कढ़ी में मैंने अभी नमक नहीं डाला है, क्योंकि नमक मैं बाद में डालूँगी, थोड़ा सा वो जब वो पक जाएगी। और बेटी बार बार आके कह रही है, मम्मा बन गए पकोड़े, मम्मा बन गए पकोड़े, क्योंकि उसे एकदम से कढ़ी की स्मेल आ रही होगी, महक आ रही होगी तो उसे लग रहा होगा पकोड़े ही बन रहे हैं। मैं इसको फटाफट से इस पेस्ट को तैयार कर लेती हूँ और इतने मेरा तेल गरम होगा इतने मैं इस पेस्ट को अच्छे से मिक्स कर लूँगी, क्योंकि मैंने ज़्यादा पतला नहीं किया है, थोड़ा टाइट ही किया है। और ये इसमें थोड़ा सा कुछ दिख रहा था मुझे तो मैंने उसमें से निकाल दिया। और मैंने अब इसमें नमक डाला है। नमक डाल के मैं इसको अच्छे से हिला दूँगी पूरी कढ़ी को। गैस के छोटी गैस को भी मैंने मीडियम फ्लेम पे ही रखा हुआ है, क्योंकि वो ज़्यादा छोटी है तो उसकी आँच बिल्कुल भी कढ़ाई तक नहीं पहुँच पाती, तो इसलिए उसको मैंने मीडियम रखा है। और बड़ी पे मैंने जब रखा हुआ था थोड़े से बिल्कुल सिम रखा हुआ था। और ये पेस्ट तैयार हो गया है। और आपको थोड़ा यहाँ पे अजीब सा लग रहा हो क्योंकि एक हाथ में मैंने फ़ोन को पकड़ा हुआ है और दूसरे हाथ से मैं पकौड़ी तल रही हूँ। थोड़ा सा मेरे गैस चूल्हे पे भी गिर गया है और इसीलिए तो क्योंकि अभी कोई स्टैंड वगैरह मेरे पास है नहीं तो मैं ऐसे ही वीडियो बना के अपलोड यूट्यूब पे अपलोड करती हूँ। तो इसीलिए थोड़ा सा नज़दीक से दिखाने के लिए ही मैंने हाथ में फ़ोन को पकड़ा है ताकि अच्छे से दिख जाए। बाकी तो वीडियो मैं थोड़ा सा दूर स्टैंड पे रख के ही बनाती हूँ। और ये मेरा ऑयल थोड़ा ज़्यादा गर्म हो गया था तो मुझे जल्दी जल्दी से इनको बदलना पड़ा, वरना ये जल जाती।
चिमटे से मैं इसलिए बदल रही हूँ क्योंकि फ्राई पैन मेरा छोटा है और मैं तरोना या करछी लेती हूँ तो वो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी इसमें, ना तो पकोड़े निकल पाएँगे और ना ही बदल पाएँगे। तो इसलिए मैंने चिमटे से एक एक करके मैं बदल रही हूँ और कढ़ी भी मेरी बन गई है लगभग और थोड़ा टाइम और लगेगा। पकोड़े भी मेरे ये फ़र्स्ट टाइम यानी कि पहली बार के ये पकोड़े हैं जिसमें मैंने एक भी हरी मिर्च को नहीं लिया है क्योंकि बेटी बार बार आ रही है तो उसे देने हैं और उसके मुँह में एक भी हरी मिर्च चली गई तो फिर वो दोबारा से खाएगी भी नहीं। उसने सुबह से शोर मचा रखा है कि मम्मा पकोड़े कब बनाओगी और ये बन गए हैं, इनका ऑयल थोड़ा सा निकल जाएगा तो मैं इनको टिश्यू पेपर में रख दूँगी जिसमें बाकी का जो ऑयल है वो भी निकल जाएगा। और मैं अब डाल रही हूँ दूसरी बारी के पकोड़े। थोड़ी सी वीडियो को मैंने स्पीड में किया हुआ है, आ, दोगुना में दोगुना किया हुआ, दुगने स्पीड पे किया हुआ मैंने वीडियो को, तो इसलिए आपको थोड़ा ऐसे लग रहा होगा मैं जल्दी जल्दी कर रही हूँ, क्योंकि अगर मैं स्पीड में नहीं करती तो मेरी वीडियो कम से कम पैंतालीस मिनट तक की हो गई थी, काफ़ी लेंथी हो गई थी, तो इसलिए मुझे इसकी स्पीड बढ़ानी पड़ी। और ये मैंने टिश्यू पेपर डालकर दूसरी प्लेट में पकोड़े चेंज कर दिए हैं। अब बेटी आई थी, वो गरम गरम ले जाने लगी, फिर मैंने दिखाया ऐसे नहीं ले जाते, पहले मैं आपको प्लेट दूँगी, प्लेट में रख के सारे दूँगी। इसमें मैंने एक छोड़ दिया था क्योंकि उसमें हरी मिर्च नज़र आ रही थी थोड़ी सी, और मैंने इसको ये सॉस की, सॉस का पाउच दिया है जिसे दोनों बहनें जाके खा लेंगी। और ये मेरे दूसरी बारी के पकोड़े भी पक चुके हैं, यानी कि हो गए हैं। अब मैं इन्हें इन्हें निकाल लूँगी। और कढ़ी भी मेरी उबल के और उबल उबाल भी इसका बंद होने लग गया है। जब कढ़ी का उबाल बंद होने लग जाए तो सोचो आपकी कढ़ी बन गई है। सिर्फ दो मिनट और मैं इसको थोड़ा सा पकाऊंगी और उसके बाद मैं गैस को बंद कर दूंगी, क्योंकि जब कढ़ी बन जाती है तो हमें खुद ही अंदाज़ा हो जाता है कि हाँ हमारी कढ़ी बन चुकी है। ऐसा कुछ नहीं है कि कढ़ाई के आसपास चिपकेगी तभी हमारी कढ़ी, यानी कि मैंने कुछ लोगों से सुना है कि कढ़ी के आसपास मोटी लेयर जम जाती है तो ही कढ़ी हमारी बनकर तैयार हो जाती है। मैं इस चीज़ों पे विश्वास नहीं करती, मैं सिर्फ अपने हाथ पे और अपने अंदाजे पे ही विश्वास करती हूँ। हाँ मेरी कढ़ी अब बन गई होगी, क्योंकि हम जब कढ़ी चढ़ाते हैं तब हमारी कढ़ी का यानी कि जो देखने लायक जो होती है वो अलग होती है और बाद में जो बनकर तैयार होती है जो चीज़ वो अलग होती है। तो इसलिए थोड़ा चेंज तो आ ही जाता है, थोड़ा क्या बहुत ज़्यादा चेंज आ जाता है कढ़ी के अंदर। तो ऐसे कोई आइडिया नहीं लगाना चाहिए कि मोटी लेयर अगर आसपास जम जाएगी कढ़ाई में तो ही हमारी कढ़ी बन गई है। मैं तो अपनी कढ़ाई में कढ़ी की या साग की किसी की भी लेयर जमने नहीं देती हूँ, साथ के साथ उसे हटाती रहती हूँ और कढ़ी को देखती रहती हूँ कि नीचे ना लगे और दूसरा कैसी बनी है, पतली ना रह जाए, पानी ना रह जाए। अब कढ़ी मेरी बन गई है, गैस को मैंने बंद कर दिया और पकोड़े भी मेरे लगभग कई बार के हो गए। ये लास्ट के पकोड़े थे जो मैंने उतार लिए हैं और अब यही बचे हैं कढ़ी में डालने के लिए, जिन्हें मैं अब डाल दूँगी। थोड़ा तेल इतने ठंडा होगा, मैं इनको डबल यानी कि तोड़ तोड़ के इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि मेरे हाथ के पकोड़े थोड़े से टाइट रहते हैं। पहले तो मेरे टाइट रहते थे, अब तो नहीं रहते क्योंकि अब मैं दही वगैरह डाल देती हूँ। अब मैंने इनको तोड़ तोड़ के इसमें मिला दिया और एक पकौड़ा मैंने अपने लिए रख लिया है ताकि मुझे भी तो पता चले कि मेरे आज के पकौड़े कैसे बने हैं। और मैं ज़्यादा पकौड़े भी नहीं खाती हूँ, सिर्फ एक चेक करके देखती हूँ कि कैसा बना है। और ये मैंने फिर वो ऑयल, गर्म ऑयल था जो पकौड़ों का, वो मैंने केतली में डाल के रख दिया है। और ये कढ़ी के लिए मैंने दूसरा ऑयल लिया है। जितना ऑयल मैंने पहली बार में कढ़ी को छोंकने के लिए लिया था उससे डबल ऑयल मैंने लिया है। जीरा डाल दिया मैंने, कड़ी पत्ता डाल दिया और ये लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च डाल दी है। राई मैंने इसलिए नहीं डाली क्योंकि मेरे पास राई थी नहीं, इसलिए मैंने कड़ी पत्ता और लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च और जीरे का ही छोंक लगाया है। वो कड़ी पत्ते की डंडी थी, मैंने डंडी के साथ ही उसको तड़के में डाला था तो पत्ते उसके निकल गए कड़ी में जाते ही और डंडी उसकी रह गई जिसको मैंने निकाल दिया था। और मैं इसको दोबारा से फ्राई पैन में उड़ेल के तड़का लगा रही हूँ ताकि जो ऑयल है, जो जीरा, कड़ी पत्ते हैं वो वापस उसमें चले जाएं। और ये मैंने मिक्स कर दिया है अपने तड़के को। और मेरी कढ़ी देखिए कितनी सुंदर बनी है। ये है दिल्ली वालों की कढ़ी। और ये दूध गर्म रखने रख दिया है मैंने, आटा मैंने लगा लिया है। ये है ब्राउन राइस, ब्राउन चावल, भूरे चावल, इनको मैं बनाऊंगी। एक कटोरी चावल लिए हैं मैंने, जिन्हें मैं पानी में थोड़ा सा भिगो के रख दूंगी और जब मुझे बनाने होंगे तब मैं इन्हें धो लूँगी साफ़ पानी से। अभी तो मैंने टैप का पानी ही लिया है, जब मैं धोऊंगी तो साफ़ पानी से धोऊंगी। अब मेरे चावल धो चुके हैं, साफ़ पानी में मैंने रख दिए उनको। प्याज मैंने काट ली है, गैस चलाकर मैंने कुकर भी चढ़ा दिया है चावल छोंकने के लिए, क्योंकि मैं बनाऊंगी प्याज वाले चावल। जीरा मैं नहीं डालूंगी क्योंकि मेरी छोटी बेटी जीरे को निकाल निकाल के फेंक देती है। और आपने देखा होगा मैंने कढ़ी भी में धनिया धनिया की पत्तियां भी नहीं डाली क्योंकि वो धनिया को भी निकाल देती है।
हर चीज़ को मुझे अवॉइड करना पड़ता है, जैसे कि चावलों में जीरे को, सब्जी में धनिए को। और प्याज मेरी हो गई है, अब मैं इसमें डाल रही हूँ चावल। बैक में आपने देखा होगा मेरी बेटी पानी पीते हुए घूम रही है और हस्बैंड भी आ गए हैं क्योंकि उन्हें भूख लगने लग गई है। दोपहर के दो बजे का टाइम हो रहा है लगभग, क्योंकि संडे है, संडे को मोस्टली काम ही ज़्यादा होते हैं। और मैं इसमें चावल मैंने डाल दिए हैं, मिक्स भी कर दिए हैं प्याज और तेल के साथ। और मैंने इसमें डाला है डेढ़ चम्मच से ज़्यादा नमक। और जितना, जितने मैंने चावल लिए थे उससे डबल मैं पानी डालूँगी। दो कटोरी मैंने पानी डाला है और उसको अच्छे से चला दूँगी। जो चावल इधर उधर चिपके हुए कुकर में उन्हें मैं छुटा दूँगी। और चम्मच झाड़ के ढक्कन को मैं हाथ से थोड़ा सा साफ़ करके मैंने लगा दिया है। सीटी बजने तक के लिए मैं वेट करूँगी। और आटा मैंने लगा के रखा ही हुआ था, आपने देख ही लिया था। तो सिर्फ मुझे पाँच रोटियाँ बनानी है, एक गाय की बनाऊँगी और पाँच रोटी हस्बैंड की। पाँच या छः जितनी भी रोटी इसमें बन जाएगी। और तवा मेरा गर्म नहीं हुआ था तो गाय की रोटी मैंने रख दी थी पहले बेल के, और दूसरी रोटी मैंने बेल ली थी। तो आपने देखा होगा एक रोटी को मैं उस तरफ ले गई थी, फिर मैं दूसरी डाली क्योंकि गाय की मैंने उधर आटे के ऊपर बेल के रखी हुई थी, तवा गर्म नहीं हुआ था। और मेरे कुकर में सीटी आने वाली है, आप देखिए। सिर्फ मैं इसमें दो सीटी लगाऊँगी, दूसरी सीटी के लगते में ही मैं कुकर को बंद, यानी कि गैस को बंद कर दूँगी। दूसरी सीटी आने पे मैंने गैस को बंद कर दिया और कुकर को हिला दिया। और मैं जब तक वेट करूँगी जब तक कि कुकर की पूरी गैस ना निकल जाए, कुकर की सीटी में जो सूसू की आवाज़ आती है वो आनी बंद ना हो जाए, तभी मैं क्या कुकर को खोलूँगी। और मैं रोटियाँ भी सेक रही हूँ क्योंकि मैं स्पीड में मैंने वीडियो को किया हुआ है तो इसलिए आपको जल्दी जल्दी सब कुछ दिख रहा होगा। स्पीड में तो आपको मैंने बता ही दिया किस लिए किया है, लेंथ ही वीडियो थी तो इसलिए उसको मैंने स्पीड में चला दिया था। हस्बैंड वहाँ पे रोटी खाने लग गए हैं और मैं रोटियाँ सेक रही हूँ। कुकर में से गैस अभी पूरी निकली नहीं है, उसमें अभी भाप है और बच्चे मेरे आकर बैठ गए हैं डाइनिंग टेबल पर।
अब ये मेरी लास्ट की दो रोटी थी, क्योंकि पाँच या छः ही रोटी मुझे बनानी थी और ये लास्ट की दो रोटी हैं जिन्हें मैं सेक लूँगी। रोटी मेरी बन चुकी है, बेलने का काम ख़त्म हो गया, सेकने का ही रह गया, सिर्फ लास्ट की एक रोटी थी, इसे भी सेक कर मैं रख दूँगी और बाकी की जो रोटी है एक रोटी मैं बचा लूँगी। और एक रोटी हस्बैंड ले जा चुके थे, चार रोटी और देनी थी। तवे को मैं हमेशा गैस के नीचे ही रखती हूँ और मैं उधर रोटी दे दी है हस्बैंड को, क्योंकि वो घी की रोटी नहीं खाते हैं। एक रोटी वापस आ गई क्योंकि वो कहने लगे मैं चार रोटी खाऊंगा, थोड़े से चावल ले लूँगा। तो ये चावल मेरे बन गए थे, गैस उसकी बिल्कुल निकल गई थी, भाप पूरी निकल गई थी। और देखिए चावल बिल्कुल बन गए हैं। सिर्फ मैंने प्याज प्याज डाल के ही चावल बनाए हैं। और अब मैं बच्चों के लिए प्लेट में लगा रही हूँ। ये बड़ी बेटी के लिए प्लेट है जिसमें एक पकौड़ी है, थोड़ी ज़्यादा कड़ी है। ये छोटी बेटी की प्लेट है क्योंकि उन्होंने पकौड़े इतने ज़्यादा खा लिए हैं कि मुझे लगता नहीं है कि वो सारे चावलों को फिनिश कर लेंगी, लेकिन फिर भी मैंने डाल दी हैं। कड़ी नहीं खाएंगी तो चावल चावल तो ज़रूर खाएंगी। और ये है मेरी प्लेट, मैंने थोड़ा सा घी लगाया है। मैं घी की ही रोटी लेती हूँ, एक रोटी और थोड़े से चावल और एक कटोरी मैंने कड़ी ली है। ये ये देखिए मेरी थाली तैयार हो गई है, चावल, रोटी और कड़ी और खीरा। ये बच्चे और हस्बैंड खाना खा रहे थे। और देखिए फ्रेंड, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you.